श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, हर कोई व्यक्ति चाहता है कि वह अपने जीवन में अमीर बने, लेकिन उसे कहीं ना कहीं नाकामयाबी ही हासिल होती है। आज हम आपको कुछ ऐसे बताने जा रहे हैं जिससे आप घर बैठे आराम से करोड़पति यानी कि मालामाल हो सकते हैं। और मालामाल होने के लिए आपको लहसुन का एक छोटा सा हमारे पूज्य गुरुदेव की कथा से सुनकर और समझकर आप लोगों को बताने जा रहे हैं। इस उपाय को अगर आप लोग करते हो तो यकीन मानिए कि आपके घर में धन की व्याप्रत होगी और आपके सभी कार्यों में आपको सफलता प्राप्त होगी। जी हाँ दोस्तों, लहसुन को अगर आपके घर में है तो आप लोग बहुत ही मालामाल हो सकते हो। दोस्तों, आप यह कार्य शनिवार, रविवार या किसी भी वार कर सकते हो। दोस्तों, आपको किसी भी वार के दिन अपने पर्स में लहसुन की एक कली रखना है, जिससे बाद आपकी जेब में हमेशा रुपयों से भरी रहेगी। यानी कि आपको किसी भी वार को कभी भी आप अपनी जेब में एक लहसुन की कली रख ले, उससे आपकी जेब में कभी भी पैसे कम नहीं होंगे। दोस्तों, अगर आपको डरावने सपने आते हैं तो अपने तकिए के नीचे लहसुन की दो कलियां रखनी चाहिए। इसके बाद आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं और आपको जो डरावने सपने आते हैं वह भी आपको आना बंद हो जाते हैं। दोस्तों, नंबर तीन, नकारात्मक ऊर्जा से बचने के लिए आप अपने घर के कोन से, यानी कि आपके घर में अगर कोई नकारात्मक ऊर्जा है तो आप उससे बचना चाहते हैं तो आप अपने घर के कोने में लहसुन की एक छोटी कलियां रख दे। इसके बाद नेगेटिविटी शक्तियां आपके घर से दूर हो जाएंगी, यानी कि आपके घर से नकारात्मक शक्तियां दूर हो जाएंगी और आपके घर में सकारात्मक शक्तियों का निवास होगा। दोस्तों, नंबर चार, जो लोग धन प्राप्त करना चाहते हैं उन्हें लाल रंग की एक पोटली में लहसुन की दो कलियां बांधकर जमीन के नीचे दबा देना चाहिए, इससे धन में वृद्धि होती है। दोस्तों, नंबर पाँच, व्यापार में अगर आपकी घाटा हो रहा है तो आपको दुकान या फैक्ट्री के मेन गेट पर लाल रंग के एक कपड़े में पाँच या सात लहसुन की कलियां बांधकर टांग देनी चाहिए। इससे व्यापार चलने लगता है और सभी कार्यों में सफलता प्राप्त मिलती है और उस व्यक्ति का व्यापार दूरों दूरों तक पहनने लगता है। दोस्तों, हम लोग आशा करते हैं कि हमारी आज की यह वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं।